दोस्तों YouTube रोज़ नए नए अपडेट है वो लेकर आ रहा है और आज एक और नया अपडेट आया है। ये जो अपडेट है yt studio के अंदर है। इस अपडेट से हमें ये पता चलता है कि किस तरह से हमारा जो चैनल है हमें Grow करना है, कैसे कंटेंट हमारे चैनल के ऊपर हमें बनाना है, हमारी जो ऑडियंस है वो किस प्रकार के कंटेंट हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर देख रही है, हमारे जो वीडियोज़ है वो कौन सा वीडियो ज़्यादा देर तक देखा जा रहा है, इसके अलावा कौन से दूसरे यूट्यूबर के जो वीडियोज़ हैं वो आपकी ऑडियंस है वो देख रही है और आपके चैनल के ऊपर आपको किस तरह के कंटेंट है वो बनाना चाहिए, आपके वीडियो का जो ड्यूरेशन है वो आपको कितना रखना चाहिए, क्या-क्या आपको अपने चैनल को Grow करने के लिए करना चाहिए, ये सारा अपडेट है yt studio के अंदर दिया गया है। आगे चल के मैं आपको मोबाइल की स्क्रीन पे बताने वाला हूं कि किस तरह से आप इसको फाइंड कर सकते हैं कि जो यूट्यूब है वो किसके बारे में आपको बता रहा है आपके चैनल को Grow करने के लिए। तो चलिए अपने मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं और वहां पर देखते हैं कि कैसे कैसे आपको ये जो अपडेट है वो देखने को मिलेगा। अगर अभी तक नहीं मिला है तो yt studio application को प्ले स्टोर में जाके आप अपडेट है वो कर लीजिए। उसके बाद में आपको ये जो ऑप्शंस हैं जो आगे मैं आपको बताने वाला हूँ ये सारे के सारे देखने को आपको मिल जाएंगे। तो चलिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे और वहां पर देखते हैं कि कौन सा जो अपडेट है yt studio के अंदर यूट्यूब ने अभी दिया है। तो अभी मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर और यहां पर आपको बताते हैं कि कौन सा जो अपडेट है अभी यूट्यूब की तरफ से आया है। सबसे पहले आपको yt studio है वो एप्लीकेशन है उसको प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना है। अगर अपडेट नहीं है तो जैसे आप अपडेट कर लेते हैं तो आपको नीचे तीसरे नंबर पे एक एनालिटिक्स का ऑप्शन मिलता है। इस एनालिटिक्स के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप एनालिटिक्स एनालिटिक्स पे आप क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने जो विंडो है कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगी आपके स्मार्टफोन की और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा learn how YouTube recommends contents. यहाँ पे देखिए इसके ऊपर आपको बीच में क्लिक कर देना है कहीं भी, तो इसके सामने आपके सामने जो विंडो ओपन होगी वो कुछ इस तरह से हो जाएगी और वहाँ पे ऊपर आपको दिखाई देगा एक ऑप्शन आएगा, कुछ लिख के आएगा recommendations are based on a few different things और इसके बाद में and your audience is the main force behind them, नीचे लिखा है let's say take a closer look, यानी कि इसको और ज़्यादा नज़दीकी से जानने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है। ये दिया गया है कि इसको ज़्यादा नज़दीकी से आपको देखना है, जानने के लिए आप क्लिक कीजिए। जैसे आप स्क्रॉल करते हैं आपके सामने कुछ ऐसी विंडोज़ आएगी। यहाँ पे ऊपर लिखा है do you do your videos stand out to people, यानी कि जो आपकी ऑडियंस है वो आपके कौन-कौन से वीडियोज़ हैं वो यहाँ पर देख रही है। ये यहाँ पे आपकी जो थंबनेल्स हैं वो यहाँ पे शो है वो करने लग जाएगी और आपकी जो वीडियोज़ हैं यूट्यूब के ऊपर जो ऑडियंस आपकी देखती है वो सारी थंबनेल्स यहाँ पर आ जाएगी। इसके अलावा अगर आपकी ऑडियंस किसी दूसरे यूट्यूब चैनल की वीडियोज़ भी देखती है तो वहाँ पर उनकी जो थंबनेल है वो भी यहाँ पे आपको शो करने लग जाएगी। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि आपकी जो ऑडियंस है ये किसी दूसरे की वीडियोस हैं वो भी देख रही है, आपको उस तरह के कंटेंट है वो भी बनाना चाहिए अपने चैनल पे, जिससे कि है आपका जो चैनल है वो Grow होगा।
इसके बाद में आप थोड़ा सा और आगे चलते हैं, नीचे देखिए ये जो ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं आपको, कुछ डॉट डॉट दिखाई दे रहे हैं, इस तरह से ये स्लाइड है। तो आगे जैसे ही आप चलेंगे तो ऊपर लिखा है do people choose your videos, यानी कि नीचे लिखा है every hundred times your thumbnails are show viewer choose that three times, यानी कि आपके जो आपकी जो थंबनेल है वीडियो की उसका जो इम्प्रेशन है वो हंड्रेड टाइम हम भेजते हैं तो उसमें जो थ्री लोग हैं वो आपका वीडियो है वो क्लिक करके देखते हैं। यानी कि ये जो डार्क आप देख रहे हैं या सौ बार यूट्यूब के कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि सौ बार हमने आपके किसी थंबनेल का इम्प्रेशन भेजा है सौ व्यक्तियों के पास में, उसमें से तीन ने आपकी वीडियोस के ऊपर थंबनेल पे क्लिक किया है, यानी वो आपकी यहाँ पे सीटीआर हो जाती है। अब देखिए नीचे दिखाया है कि many popular videos are chosen up to ten time in the first day, यानी कि कुछ पॉपुलर वीडियो ऐसे भी हैं जो कि फर्स्ट डे में ही टेन टाइम यानी जो क्लिक है वो आपके वीडियोस पे हो जाती है। इसके बाद में आपको नेक्स्ट स्वाइप करना है। जैसे आप स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और दिखाई देगा जहाँ पे लिखा है do your videos keep people watching, यानी कि जो आपके वीडियोज़ हैं वो आप कोई लॉन्ग वीडियोस भी है, यानी कि 10 मिनट की भी है, कोई 12 मिनट की भी है, कोई 5 मिनट की भी है, कोई 6 मिनट की भी है, कोई 2 मिनट की भी है। तो यहाँ पर जो एवरेज व्यू आपके जो ड्यूरेशन है, टाइम निकाला गया है वो 4 मिनट का निकाला गया है, यानी कि 4 मिनट का। तो आपकी जो ऑडियंस है वो आपका वीडियो है 4 मिनट में से 1 मिनट 10 सेकंड तक है वो देख देखता है। ड्यूरेशन दिया है कि 1 मिनट 10 सेकंड तक देखते हैं वो। और जो पॉपुलर वीडियोज़ हैं, मैनी पॉपुलर 4 टाइम जो वीडियोज़ हैं, 4 मिनट के वीडियोज़ हैं, उनको 2 मिनट 30 सेकंड तक जो आपकी ऑडियंस है वो वीडियोज़ को देखती हैं। इसके बाद में आपको आगे स्क्रॉल करना है और यहाँ आपको दिया है do people enjoy your videos. तो ये ऑप्शन है, ये अभी तक चालू नहीं किया है यूट्यूब ने, यानी कि ये वो है जैसे आपके आपके वीडियोस के ऊपर कितनी लाइक आ रही है, कितनी डिसलाइक आ रही है, कितनी comment आ रही है, कितनी अच्छी comment है, कितनी नेगेटिव में comment है। तो ये एक स्टार की तरह काम करेंगे। ये जो हेड्स देख रहे हैं आप, ये एक स्टार की तरह काम करेंगे। अगर आपका वीडियो अच्छा है, आपको अच्छी लाइक मिल रहे हैं तो आपको फाइव स्टार फाइव हेड्स मिल सकते हैं या फिर थ्री हेड्स मिल सकते हैं। आपका वीडियो एकदम बिल्कुल बेकार है तो आपको एक हेड्स मिल सकता है, वो यहाँ पे है। इसके बाद में आप जैसे ही थोड़ा सा और आगे स्वाइप करते हैं तो यहाँ पे लिखा है don't forget how people are influenced by, यानी कि ये आपको बता रहा है कि आपको किस तरह से वीडियोस हैं अपना बताना बनाना है, यानी टॉपिक इंटरेस्ट आपको कैसे लेना है ये दिया है। Are you choosing a popular और यूनिक टॉपिक, यानी कि यूट्यूब के ऊपर आपको पॉपुलर और यूनिक जो टॉपिक पे काम करना है ताकि आपका Channel है वो Grow होगा। कंपटीशन are Are there other videos on the topic they could watch, यानी कि जो कंपटीशन है उस कंपटीशन के अंदर भी आपको वीडियोज हैं वो इस तरह से बनाना है। कंपटीशन जो है उसके वीडियोस तो बनाना है, लेकिन कुछ अलग, यानी कि कुछ अलग ही आपको उस वीडियोस को अपनी ऑडियंस के सामने पेश करना है, ताकि आपकी जो ऑडियंस है, आपका जो चैनल है वो Grow हो, आपकी जो ऑडियंस है आपके वीडियोस को देर तक देखे, यानी उसका टाइम ड्यूरेशन है वो बढ़ाए। ठीक है, नीचे दे रखा है सीजनलिटी दे रखा है, तो can you change content to match different interest during the year, यानी कुछ आप प्रति ईयर यानी कि आए साल दर साल आपको अपने चैनल के अंदर क्या चेंजमेंट किया है जिससे कि जो आपकी ऑडियंस है उनका इंटरेस्ट है वो बना रहे, ये यहाँ पे दिया गया है। यानी कि ये सजेशन दे रहा है यूट्यूब कि आपको किस तरह से काम है वो करना है। इसके बाद में आपको यहाँ पर यानी कि थोड़ा सा और स्वाइप करना है तो नीचे आपको कुछ understand what viewers enjoy to make videos that get recommended, यानी कि आपके जो वीडियोज़ हैं जो कि यूट्यूब ने रिकमेंड किए हैं अपने ब्राउज फीचर के अंदर या सजेशन के अंदर रिकमेंड किए हैं, उसके हिसाब से आपके कौन-कौन से वीडियोज़ हैं जो कि आपको व्यूज़ हैं वो अच्छे मिले हैं और जो टाइम है, ड्यूरेशन है वो आपको बढ़ा है। तो ये आपके वीडियोस की थंबनेल आ जाती है, नीचे दे दिया है लुक एट your की मोमेंट्स, यानी कि आपको इसके ऊपर क्लिक करना है लुक एट your की मोमेंट्स पे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके वो वीडियोस ओपन हो जाएंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है कि आपके कुछ वीडियोज़ आए हैं, यहाँ देखिए स्टिल वॉचिंग एट zero point three zero, यानी कि आप लगातार 30 सेकंड तक आपका वीडियो स्किप नहीं किया गया है और इतने वो वीडियोज़ हैं जो कि स्किप नहीं किया गया है, लगातार आपके जो वीडियोज़ हैं वो देखा गया है। तो ये एक अपडेट yt studio के अंदर यूट्यूब ने दिया है, इससे काफ़ी हद तक हम जो यूट्यूबर्स हैं उनको फ़ायदा होगा और आने वाले दिनों के अंदर yt studio के अंदर बहुत सारे फीचर्स हमें देखने को मिलेंगे, जिससे कि हमें जो लैपटॉप साइट है, डेस्कटॉप जो साइट्स हैं उन पे नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि उन पे अब अपन जाते हैं डेस्कटॉप साइट पे तो वहाँ पर हमारा जो टाइम है वो ज़्यादा वेस्ट होता है। तो इसलिए yt studio पे ज़्यादा फोकस कर रहा है यूट्यूब और आने वाले टाइम में हमें बहुत सारे फीचर्स हैं वो yt studio के अंदर देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों ये था video. दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, ऐसे ही वीडियो आपको हमेशा हमारे इस चैनल के ऊपर मिलते रहेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। Jai Hind, वंदे मातरम।